हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aspirants में। एंड देखिए, national unemployment day मनाया जा रहा है। ये क्यों मनाया जाता है? ये मनाया जाता है प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन पर, और इसको नाम दिया गया है national unemployment day. वैसे ये कोई ऑफिशियल डे नहीं है, ये लोगों के द्वारा ही बनाया जाता है और इसका मतलब है यहाँ पे कि प्रधानमंत्री मोदी का विरोध करना। लेकिन हम unemployment से संबंधित चीज़ों को ज़रूर डिस्कस कर लेंगे आज। यहाँ पे डेटा दिया गया है 2016 से 2022 तक के बीच का, जो कि बताता है कि जो बेरोजगारी दर है वो किस प्रकार से बढ़ी है। यहाँ पे हम 2016 में देखें तो 3.2 परसेंट जो था, ये लगभग इसको जो 3.2 और दो 3.3 2016-17 में है, इसको हम कह सकते हैं कि ये अब भी रेंज में है, मतलब कि ये ज़्यादा unemployment नहीं है, ये इतना मतलब होना माना जाता है कि पर्याप्त है, इससे नुकसान नहीं है अर्थव्यवस्था को। लेकिन आप 2018 के बाद देखते हैं जब, तो यहाँ ग्यारह दशमलव आठ परसेंट पहुँच जाता है, 2019 में तेरह दशमलव नौ, जबकि 2020 में ये अपने रिकॉर्ड स्तर पर यानी कि सत्रह परसेंट के आसपास पहुँच जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा बेरोजगारी को प्रदर्शित करता है। उसके बाद 2021 में और 2022 में भी ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगर आप इस डे का बात करें unemployment day, तो यहाँ 2017 तक हम इसको देखने को नहीं पाते हैं, लेकिन जैसे ही बेरोजगारी में वृद्धि तेज़ी से देखी गई उसके बाद से ये लोगों ने स्टार्ट कर दिया बेरोजगारी दिवस मनाना, और 2017 तक नीचे कहा जा रहा है यह चार परसेंट से कम थी, जो कि 2018 में अचानक से वृद्धि देखी गई थी। अब यहाँ पे देखिए unemployment रेट भी बताया जा रहा है 2022 का, ध्यान रखिएगा ये अभी एकदम लेटेस्ट अपडेट है, आपको एक वेब, ये वेबसाइट पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। आप unemployment डालेंगे और आपको डेली बेसिस पर unemployment से संबंधित डेटा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये शहरी क्षेत्र है अर्बन, और ये है ग्रामीण क्षेत्र रूरल एरिया। तो यहाँ पे मंथली हम देख रहे हैं, यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है अक्टूबर नवंबर दिसंबर ये 21 के, जबकि जनवरी फरवरी से लेके 2022 के सारे डेटा यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अगर हम अगस्त का देखें, अभी फ़िलहाल सितंबर का महीना चल रहा है, सितंबर का जैसे ही ख़त्म होगा सितंबर के भी अपडेट आ जाएंगे। अगस्त महीने का अगर हम देखें तो 9.57 है अर्बन एरिया में, जबकि रूरल एरिया में 7.68 परसेंट है। देखिए शहरी क्षेत्रों में जो बेरोजगारी का दर है वो बहुत ज़्यादा है अगर हम ग्रामीण क्षेत्र से तुलना करें, ठीक है। लगातार हम देखने को पाते हैं कि जो शहरी क्षेत्र है वहाँ पे बेरोजगारी दर ज़्यादा है, जबकि कभी-कभी देखिए यहाँ पे जैसे देखने को मिल रहे हैं हम फरवरी के महीने में, तो ये रीजनल चीज़ें भी होती हैं कभी-कभी कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में देखने को मिलती हैं।
अब यहाँ पे ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्रों में हम कम ही देखते हैं। तो ऐसा देखिए, एक तो तथ्यात्मक चीज़ अगर हम बात करें कि यह फिक्स नहीं है कि हमेशा, ध्यान रखिएगा, हमेशा रूरल एरिया में जो बेरोजगारी दर है वो कम रहेगी, ऐसा संभव नहीं है। कभी-कभी ज़्यादा भी हो सकती है शहरी क्षेत्रों के मामले में। और यहाँ पे अगर हम देख लें स्टेट वाइज, तो यहाँ उत्तर प्रदेश भी देखिए तीन परसेंट के आसपास दिख रहा है। और कुछ स्टेट जहाँ पे बहुत ज़्यादा है वो है हरियाणा, यहाँ सैंतीस परसेंट इसका दिख रहा है। उसके अलावा राजस्थान है, उसके अलावा जम्मू कश्मीर है जहाँ पे बत्तीस परसेंट के आसपास दिख रहा है बेरोजगारी दर। ओके, तो आंध्र प्रदेश में छः परसेंट के आसपास है, बिहार में बारह दशमलव आठ परसेंट के आसपास है, दिल्ली में भी आठ पॉइंट दशमलव दो। अब यहाँ पे आप स्टेट वाइज अपना देख सकते हैं। डे डे वाइज के अगर हम देखें तो यहाँ पे डे वाइज भी दिखाया जा रहा है अर्बन और रूरल एरिया का। तो सोलह सितंबर तक का अपडेट है अभी हमारे पास, और आठ परसेंट था अर्बन एरिया में और रूरल एरिया का आप देख सकते हैं। इस प्रकार से इंडिया का भी यहाँ पे बताया जा रहा है कि सात परसेंट के आसपास अभी फ़िलहाल डेली बेसिस पे चल रहा है बेरोजगारी दर। और विरोध प्रदर्शन लगातार होता रहा है और अभी फिर से विरोध प्रदर्शन हो रहा है। लोग तिरंगा अपने शरीर पे बनाए हुए हैं और नेशनल लिखे हुए हैं, unemployment लिखे हुए हैं और डे लिखे हैं। इस प्रकार से जो युवा हैं वो विरोध भी narendra modi का कर रहे हैं। सो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इस दिवस को मनाइए, लेकिन unemployment रेट वाकई बहुत ज़्यादा है भारत में और इससे संबंधित काम गवर्नमेंट को करना चाहिए ज़रूर।